उसके घर में इतनी घरीबी थी कि जब वो चौथी क्लास में था तो उसके पिता उसके पढ़ाई छुड़वा कर उसको काम पर लगाना चाहते थे टीचर के समझाने पर जैसे तैसे पढ़ाई तो बच गई लेकिन जिंदगी आसान नहीं हुई उसने अपनी पढ़ाई का खर्च उठाने के लिए होटल में वेटर का काम किया पिता के काम में हाथ बटाया वो पढ़ता जा रहा था बिना ये जाने कि उसको बनना क्या है लेकिन एक बार एक अधिकारी ने उसके पिता से रिश्वत मांगी और उस दिन शेक अंसार एहमद ने ये तै कर लिया कि वो एक अधिकारी बनेगा माराश्रों PCS की परीक्षा वो पास नहीं कर बाया लेकिन UPSC की परीक्षा उसने पहली कोशिश में ही ना सिर्फ पास कर ली बलकि 361 रैंक भी हासिल की अंसार बहुत-बहुत-बहुत स्वागत है आपका जिन्दगी लाइव में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसमें यंग ओफिसर को आपने सामने देखकर चाहूंगे कि आप सबको बताएं कि किस उमर में अपने UPSC की परीशा क्लिया किया मैं 21 साल का था तम वेरा रिजल्टा आया था एकी साल की उमर में इन एक्जाम क्लियर की तीजी वाँ बहुत गरीबी के दिन देखें पच्छा पर ने जी हां बिलकुल क्योंकि मेरे पिता जी जैसे आप आटो रिक्षा रिवर थे और जो BPL families होती है, below poverty line, जो घर आपने देखा अभी, वो घर भी आमें उसी के तहित मिला था, तो एक below poverty line की family में मैं पैदा हुआ था अच्छा ये क्या हालात बन गए थे कि आपके फादर को स्कूल जाकर गे कहना पड़ा कि मैं इसको नहीं पढ़ा पाऊंगा एक message सुनवाते हैं आपको जब उसकी पिताजी इसको नहीं आए तो वो बोले उसका नाम निकाने का है अब उसको इसको इसको नहीं रखने का पिर मैंने बोला क्या करेंगे फिर उसका वो क्या करेगा तो इसको कुछ सूब भी काम दंदा देके काम करेंगा तो मैंने बोला यह चे नहीं और वो जहां तक पढ़ना चाहए उसको पढ़ने अगर ये मेरे पिताजी को ने बताते तो शायद में कही रिक्षा चला रहा होता आपकी अमी भी खेत में मजदूरी करती थी घर का खर चलाने के लिए जी हाँ बिल्कुल घर का खर्श और मैं जब पुना वे पढ़ाई कर रहा था अब भाई भी मुझे पैसे दिया करता था लेकिन पैसे कभी कभी कम पढ़ जाते थे तो मेरे अमी खेत में काम करती थी लांड लेबर तो वो भी उसकी जो कुछ सेविंग होती थी वो मुझे भेज़ देती थी चलिए आपके लिए और मेसेज़ पनानिसर ने पहले पास से रात का भी चिर्चिराग लगा के पढ़े करता गया सोजा बोले होंगे तो नहीं तुम सोजाओ दिन कभी कभी दिन निकल जाना उसको कि जो पहले पास से पहले से एक नंबर एक आते आ गया तो आखरी तक नंबर एक जाया उसको पड़े को हमने कोई कमी नहीं आने दी घर कर परस्तिबाता आई नहीं हमने उसको कई लिए और उस दौरान भी परिवार की स्थिती तो बदली नहीं थी दिकतें थी उस समय भी आपको बहुत कामवाम करना पड़ा अपनी किताबों का खर चुठाने जाए अटेंट में मेरे चुटिया चल वे थी और मुझे कॉंप्यूटर सीखना था तो में सेटी का कोर्स आता है वो कोस्ट मुझे करना था उसकी फीस थी लगबग 2,800 सम्थिंग उस वक्त उसकी फीस थी पे करने के लिए पैसे नहीं थे तो मैंने मेरे अब्बु को बताया कि यह रेस्टारंट है यहाँ पर मुझे काम करना है मुझे वो लगबग 3,000 रुपे तक कुछ पगार दे रहे है अब बुन ग가ठी के तुमको करना हो एतो करो कुर मैं उस रिस्तारंट में काम करता था सुबह 8 बज़े से लेकर रात में 2 बज़े चुट्टी मंदी मुझे उस मेरा नंच करना होता बाय होता मुझे वजे उसकी ताहन दील जाना होता था कॉमारे गवर्ञ में ही वो होता और उसकी बात जब दस बजे होटल बंद हो जाता था तो एक गंटा मुझे जो फर्श वगरा होता था वो सब साफ करना था बैटके हाथ से तो वो काब मैंने किया तो घर में सिवाप ही सबसादा पढ़े लिखे हैं बाकी सब की पढ़ाई छूट गई काम करने लग गया तब से मेरे मema के पास काम करता था एक मैसेज बोसने जित मुझे इंटरेस्सि ने झाना पंड़ने के लिए पढ़ाईगे लिए और मैक बार्स की भी महीं वेल हो गाया था जब斜ी उसके मैने मैघ मामलली आके मैं आपतना ऊशर नहीं हूँ लेकिन मेरा बाइ किससे ज्या कि नेंगा कि मैरे सक्षेसका बहुत बड़ा ओद जो है मेरे माता पिता के पाथ मेरे भाई को जाता है के देखिए अकसर है को तब बड़ा भाई छोटे भाई के पढ़ाई के लिए करके हैं लेकर लेकर यहां उलता था छोटा फाय राट दिन मैंनत कर के बहुत आहै को पैसे देरा था यहां से चूटे जी और मने कि अधिक शुटिय थो में काम किया बाज थो काम किया कॉलेच을 के काम किया कॉलेच के फर्से हें ग' bestimm काम किया लेकिन वो नहीं आप मेरे टीचर की बात मानते आगर मेरी पढ़ाई छूट जाती तो आज मैं आई एस ओफिसर नहीं होता है मैंने कभी मेरा बूसे कोई शिकायत में किया है कोई गरीब ने चाहता कि इसका बेटा कभी ना पड़े कहीं मोल मजदूरी करें चाइड लेवर के दौर पर कोई बाप नहीं चाहता लेकिन मुझबूरिया थी उनकी स्वाइब बहुत रिस्पेर्ट करता हूं मेरे पैरेंट् को कोई लेवर को बार striking बुद बढार लेक्वालेक मेरा सत्कार मैरा स्वांगाट करें मेरे को बुलाए फिर मेरे हर्ट चाती सी धढ़कने को लगी कि मेरे वह को मैरे बच्च बंने एक कामका हुगाया है मेरे कालै वो यसाब में अपोड़ जो गहत में एधना पड़ा औ वर दुकान भी बेचना पड़ी और गाड़ी भी बेचना पड़ी तो भी बेच दालिए अपो न अपले बच्चे को पढ़ाएंगे उन्हों ने मुझे पूझे कि आपका बच्चा क्या बना तो महारा सर मुझे ओवी ने मालूम मैं कुई इतना मालूम है कि मैरा बच्चा को कि आपी सर बने अलाई कि यह बताई अब यह सब हालात हो गए उसके बाद ग्राजुएशन और दिमाग में कब आया कि मुझे यूपीएसी मतब गाउं में जिसे आप पले बढ़े आपको पता भी नहीं होगा कि यूपीएसी की परिक्षा भी कुछ होती है यह सफर कैसे को तक बिल रहे थे 10% अगर आप देते हो इसका तीन हजार रुपे तो मैं आपको अभी चेक आपका सैंक्शन करा दूँगा फास्ट इमिजिट्ली ऐसे हलात में तीन हजार रुपी की रिश्वत उन्होंने उस ओफिसर को दे दी तब उस वक मुझे रियलाइज हुआ कि कर के सबसे बड़े शिकार हम जैसे गरिब लोग होते हैं फिर टेंथ की चुट्टियों में हमारे क्लास टीचर थे मापारी सर वो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर बने महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमिशन के एम पेसी की जो स्टेट का एक्जैब होता है वो क्लियर करके पर हमारे टीचर चुलो वह भी तयारी कर रहे थे यूपिसी की डियों से एक्जैब होता है इसमसे आई एस बन सकते हो कलेक्टर बन सकते हो सबने क्लेक्ष पैसी देने और मेरे पास हारने के लिए कुछ थाई नहीं तो मने कहां चलो बड़ा गैंबल के एथे मैं अब यू कि उस दौरान भी तो यह फेज आया होगा कभी कि यह प्रेशर बने कि अब छोड़ो इसमें तो पता नहीं होगा है नहीं होगा कोई छोटी मुटी नौकरी कर लेते हैं कम से कम अबू अमी का हाथ बटाएं यह प्रेशर था आपके उपर जी बिलकुल था बहुत बहुत बार ऐसा लगता था कि कॉंपटिशन के पाथ साड़े पाच लाग बच्चे एक्जैम देते हैं तैयर करने आल तो से भी ज्यादा है लेकिन बाद में खुछ से में पूछता था कि ठीक है मैं यह नहीं करूँगा तो क्या करूँगा चोटी मुटी कहीं नोकरी कर लूँगा उसमें मैं साटिसफाइड नहीं रह पाऊँगा मुझे बढ़ा करना है कुछ तो और मैं पढ़ाई भी नहीं छोड़ सकता था क्यों कि देखिए मेरे सामने दो ही आप्शन थे द शाम हम मिले भी थे तुब बहुत खुश और इमोशनल था मैं भी ओखुशी जाहिर कर रहा था पर उस इतने बड़े दीन भी तेरे पास खाने के लिए पैसे नहीं थे हम दोनों ने हमारे घर पे ही खाना खाया था मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात नहीं है कि मैंने तु स्वरवरी के दिन में लाइबरे में बैठा पढ़ाई कर रहा था और मुझे इसका फोन आया तका अंसार जुद पीसी का रिजल्ट आ गया मैंने का माइग काट मेरे वहाँ पर हाट बीज बढ़ गए इस समझ मिन आड़ता मैं क्या करूँ उसने का तैरा रोल नंबर बता म मैंने का ले लो भाई मैंने उसको मेरा रोल नंबर बेजा और उसने मुझे कॉल करके बताए कि कॉंग्रेशलेसंस तुम पास हो गए हो मैं आपको बताने सकता कि वह खुशी क्या थी मुझे ऐसे लग रहा था कि मैं साथ में आस्वान पर हूँ मेरे पैर जमीन पर ही थे ल अब जनररली देखिए एक रूल तो ही है कि जो कुछ जीतता है उसको ही खिलाना पड़ता है उसको भी पर करना पड़ता है लेकिन मेरे फ्रेंड्स को बता था कि बंदे के पास पैसे नहीं है तो उनका कि यार छोड़ो यार बाहर क्यो जाना रूम पर ही खाले थे ता हमने के रूम करे खाला कायता है तो इसा प्रश अची आज शब ने आपकी बाते सुनकर रहे हैं कि इतनी खुशी हो रही है कि बच्चा कहां से कहां पहुचा है और अब जल्द ही आपकी नौकरी की शुरुवात होने वाली है आपको लगता है अंसार आप जहां से आए हैं आपका जो बैक्ग्राउंड है क्या वह आपको एक अलग ऑफिसर बनाएंगी मैं यह सोचता हूँ कि मेरे लाइफ में मैंने जो फेस किया है वो किसी और को फेस ना करना पड़े तो जाहिर से बात है कि एक अच्छा ऑफिसर बन पाऊंगा मेरे साथ वो मोटिवेशन रहेगा जब आज अगर पीछे मुड़के देखते हैं और अपनी जिन्दगी की कोई एक चीज बदलना चाहें तो क्या होगा मेरे जिन्दगी की मैं चाहूँगा कि मेरे बच्पन फिर से आ जाए और मेरे पिता जिए इसमें आइए सो जैस मुझे जब मुझे कोई उनिफॉर्म ना मिला हो या कोई किताब ना मिली हो तो वो मुझे मिल जाए कोई एक मैसेज जो आप सब लोगों को और सिफ जो यहां बेठें वो नहीं जो बहुत सारी लोग टेलिविजन पर आपको देख रहे हो और उसमें से बहुत सारे आईएस की तयारी कर रहे होंगे उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे जी मुनको यही मैसेज देना चाहूंगा एक रिक्षा चलाने वाले का लड़का अगर आईएस बन सकता है जिसने अपने लाइफ में सारे ओट्स देखे हो तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारे देश का कोई भी बच्चा और गरीब से गरीब बच्चा और किसी भी मजब का ब तो मैं गरीब वाकर आज हम यह कह सकते हैं कि सपनों को जीना उन्हीं को आता है जिनको हर मुश्किल में भी मनजिल नजर आती है आज के हमारे इन सभी महमानों ने जो खोब खुद के लिए बुने थे उसे हासल करना असान नहीं था बार बार गिरने के बार ये समले और आज इन सभी के कहानिया लाखों लोगों के लिए एक प्रेड़ना है खासकर उन लोगों के लिए जो सपने देखने से नहीं कतराते जो मुश्किलों का डट कर सामना करते हैं जिनके खौबों के आड़े गरीबी नहीं आती अच्छा लगेगा